नमस्कार मित्रों, आज हम रुद्राक्ष के बारे में खास जानकारी लेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। और असली रुद्राक्ष क्या होता है, नकली रुद्राक्ष कैसे होते हैं, आप लोगों ने बहुत से जगह पे टीवी पर या बहुत से लोगों से आपने सुना होगा कि जो असली रुद्राक्ष होता है वह पानी में नीचे डूब जाता है। तो ऐसा नहीं है मित्रों, क्योंकि अगर हम देखेंगे, अब जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे कि ये एक रुद्राक्ष है, इसको मैंने पानी में डाला, ये डूब गया, ये असली रुद्राक्ष है, डूब गया। लेकिन ये आप देख रहे हैं यहाँ पे ये एक डुप्लीकेट रुद्राक्ष है, मैं इसको भी डालूंगा तो ये भी पानी में डूब जाएगा। ये एक डुप्लीकेट रुद्राक्ष है, इसको भी डालूंगा तो ये भी डूब जाएगा। ये एक डुप्लीकेट रुद्राक्ष है, इसको भी डालूंगा तो ये भी डूब जाएगा। तो अभी देखिए ये रुद्राक्ष, तो इस तरीके से रुद्राक्ष की पहचान नहीं होती है। रुद्राक्ष जो होता है वह एक तो आप जानकार नहीं हैं तो आप ऐसे जगह से लीजिए जहाँ पे आप पहचान आपकी होती है। एक्चुअल में रुद्राक्ष की अगर सही पहचान करनी है तो आप लोगों को रुद्राक्ष को जो है वो आप एक्सरे अगर करते हैं रुद्राक्ष का, तो जितने मुखी रुद्राक्ष होगा, मुख मतलब इस पे जितनी लाइनिंग्स है, अब इस पे दो लाइनिंग है तो ये दो मुखी रुद्राक्ष है। इस पे आप देख रहे हैं इसमें चार लाइनिंग है तो ये चार मुखी रुद्राक्ष है। इसमें छह लाइन आप देख पा रहे हैं तो ये छह मुखी रुद्राक्ष है। ये जो रुद्राक्ष है ये बीज होता है। अब जैसे ये दो मुखी है तो अगर आप देखेंगे तो इसमें दो बीज आपको दिखाई देंगे, एक इस साइड में एक इस साइड में। उसी तरीके से अगर ये जैसे अगर ये रुद्राक्ष, ये रुद्राक्ष है एक जो मेरे पास फूटा हुआ है, आप देख सकते हैं इसको, ये ऐसे रुद्राक्ष है। देखिए ये चार मुखी रुद्राक्ष है। आप इसके अंदर अगर देखेंगे तो ये देखिए आप अलग-अलग घर इसमें दिखाई दे रहे हैं, मतलब एक दो तीन चार, इसके अंदर चार बीज है। तो उसी तरीके से ये जो रुद्राक्ष होते हैं, जैसे अब ये गौरी शंकर रुद्राक्ष है, कहा मान शिव और पार्वती का रूप इसे माना जाता है। जैसे ये एक मुखी काजू दाना है और एक मुखी गोल जो दाना होता है वो दुर्लभ होता है। जैसा कि आप ये देख रहे हैं गणेश रुद्राक्ष है, इसमें आप एक सोंड निकली हुई है यहाँ पर, आप देखिए ये इस तरीके से रुद्राक्ष होता है। आइए हम रुद्राक्ष के महत्व को जानते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। अब एक मुखी जो रुद्राक्ष, रुद्र अक्ष मतलब शिव जी के अक्ष से बना हुआ जो फल है वो रुद्राक्ष। अब जैसे मेरे पास में जो हो गए वो मैं आपको बता दूंगा। जैसे ये एक मुखी रुद्राक्ष है तो ये एक मुखी रुद्राक्ष जो है वो ज्योतिषीय दृष्टिकोण से यह सूर्य के दोषों को दूर करता है। अगर आप सूर्य जनित दोषों से ग्रसित है तो आप एक मुखी रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। साथ ही साथ सिंह राशि वाले लोग इसको धारण कर सकते हैं। हड्डियों के बीमारियों में, नेत्र की बीमारियों में, मस्तिष्क से संबंधित बीमारियों में यह रुद्राक्ष अति लाभकारी होता है। उसी तरीके से जो दो मुखी रुद्राक्ष होता है दो मुखी रुद्राक्ष गौरी और शंकर का प्रतीक माना जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, दो मुखी रुद्राक्ष का मतलब होता है दो मुख, इसको दो मुख है तो ये दो मुखी रुद्राक्ष है। ये गौरी और शंकर का प्रतीक माना जाता है। ये चंद्रमा से संबंधित जो लोग हैं, कर्क राशि के लोग इसको धारण कर सकते हैं। चंद्रमा से संबंधित रोग जो होते हैं या जिनका चंद्रमा कमजोर होता है, जिन लोगों को, जिन स्त्रियों को मासिक धर्म में कष्ट होता है, जल संबंधी रोग जो भी होते हैं, मासिक से संबंधित जो भी रोग होते हैं, तो यह रुद्राक्ष उन लोगों ने धारण करना चाहिए। उसी के साथ साथ तीन मुखी जो रुद्राक्ष होता है, तीन मुखी रुद्राक्ष, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये तीन मुखी रुद्राक्ष है, इसमें तीन मुख है। ये तीन मुखी रुद्राक्ष जो है वो ब्रह्मा विष्णु महेश का प्रतीक माना जाता है और यह ऐसा माना जाता है कि यह मंगल से संबंधित दोषों के लिए उपयोगी होता है। उसी तरीके से मंगल अगर कुंडली में अगर दूषित है तो आप इस रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं। तो मंगल वाली जो राशियाँ हैं, मेष राशि और वृश्चिक राशि वाले लोग इस पे धारण कर सकते हैं। यह जो है प्रेग्नेंट लेडी ने इसको नहीं धारण करना चाहिए। वृश्चिक और मेष राशि वाले इसे धारण कर सकते हैं। उसी तरीके से जिन लोगों को रक्त से संबंधित बीमारियाँ हैं, वो लोग इसको धारण कर सकते हैं। आइए हम देखते हैं अब चार मुखी जो रुद्राक्ष होता है, चार मुखी रुद्राक्ष, ये चार मुखी रुद्राक्ष है। चार मुखी रुद्राक्ष ब्रह्मा जी के चार मुखों का प्रतीक माना गया है और यह बुध ग्रह से संबंधित होता है। जिन लोगों के कुंडली में बुध या जो विद्यार्थी लोग हैं, उन लोगों ने इसका प्रयोग करना चाहिए। विद्यार्थी लोगों ने इस रुद्राक्ष को धारण करने से उनमें विद्या और बुद्धि की बढ़ोतरी होती है। साथ ही साथ चार मुखी रुद्राक्ष यह बुध का जो रत्न होता है पन्ना, उसका सब्स्टिट्यूट भी माना जाता है, तो उन लोगों ने धारण करना चाहिए। विद्यार्थियों के लिए एक खास प्रयोग मैं बता दूं, इस रुद्राक्ष को आपने दूध में उबालकर या पानी में उबालकर वह पानी या दूध आप लगातार 40 दिन पीजिए, साथ साथ में इस रुद्राक्ष को गले में धारण कीजिए, तो निश्चित ही रूप से आपकी विद्या बुद्धि में बढ़ोतरी होगी। आइए अब देखते हैं आगे हम पांच मुखी रुद्राक्ष जो होता है, पांच मुखी जो रुद्राक्ष होता है वो गुरु इस ग्रह से संबंधित होता है। गुरु ग्रह से संबंधित अगर कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको है, गुरु ग्रह से संबंधित, ये छह मुखी है, मैं पांच मुखी रुद्राक्ष दिखाने की कोशिश करता हूं। देखिए आप इसमें एक दो तीन चार पांच लाइनिंग आपको दिखाई देंगी इसमें। तो जिसपे पांच लाइनिंग होती है वो पांच मुखी रुद्राक्ष, ये पांच मुखी रुद्राक्ष आप देख रहे हैं। यह जिनका बृहस्पति कमजोर है वह लोग इसे धारण कर सकते हैं। और गुरु जनित जो राशियां है, गुरु की जो राशियां है, धनु राशि और मीन राशि वाले लोग इसको धारण करें तो निश्चित रूप से उनको बहुत फायदा होगा। साथ ही साथ यह धन, वैभव, ज्ञान और गौरव इसका प्रतीक होता है। लीवर से संबंधित बीमारियां भी इससे दूर होती है इसका पानी पीने से। उसी प्रकार से छह मुखी रुद्राक्ष जो होता है, छह मुखी रुद्राक्ष जो होता है, यह गणेश पुत्र कार्तिकेय का प्रतीक माना जाता है और यह जो लोग धारण करते हैं उन पे गौरी का विशेष कृपा होती है। शुक्र से संबंधित जो लोग होते हैं, मतलब तुला राशि और वृषभ राशि वाले व्यक्ति इसको धारण करते हैं। यह हीरे का बहुत अच्छा सब्स्टिट्यूट माना जाता है। उत्तम भाग्य, प्रेम और संगीत का कारक यह यह जो रुद्राक्ष होता है, छह मुखी रुद्राक्ष, इसको आप लोग वृषभ और तुला राशि वाले धारण कर सकते हैं। उसी प्रकार सात मुखी जो रुद्राक्ष होता है, सात मुखी रुद्राक्ष, ये जो है ये सात मुखी रुद्राक्ष है। सात मुखी जो रुद्राक्ष होता है वह साक्षात हनुमान जी का प्रतीक माना जाता है और यह जो है आपके भाग्योदय में बहुत ही लाभकारी होता है। आकर्षण करने की विशेष शक्ति इसमें होती है और शनि ग्रह से संबंधित जो भी लोग हैं, शनि जिन राशियों में होता है, शनि जिन राशियों का स्वामी होता है, कुंभ राशि और मकर राशि के लोग इसको धारण कर सकते हैं। जो लोग धन के, धन की वजह से परेशान है, वो लोग इसे धन के लिए भी धारण कर सकते हैं। साथ ही साथ यह जो है यह अनंत आकर्षण का केंद्र भी माना जाता है और जो भी स्त्रियों से संबंधित या पुरुषों से संबंधित जो भी जनन संबंधित रोग होते हैं उनमें यह विशेष लाभकारी होता है। साथ ही साथ हम देखेंगे अभी आठ मुखी के लिए आठ मुखी रुद्राक्ष जो होता है, आठ मुखी रुद्राक्ष राहु ग्रह का प्रतीक माना जाता है। यह इसमें आठ लाइनिंग होगी। मैं आपको इसको एक बार निकाल के बता देता हूं। जैसा कि आप इसमें ये जो लाइनिंग देख रहे हैं, ये इसमें आठ लाइनिंग होगी। अगर आप गिनेंगे इसमें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, इसमें आठ लाइनिंग है। ये आठ मुखी रुद्राक्ष है और यह राहु का प्रतीक माना जाता है। तो जिन लोगों को काल सर्प योग है या जो, जो लोगों के कुंडली में पितृ दोष है या जो लोगों के कुंडली में राहु बिगड़ा हुआ है या जिन लोगों को राहु की महादशा शुरू है, वह लोग इसका, इसको धारण कर सकते हैं। यह आठ मुखी रुद्राक्ष जो है वो कार्तिकेय गणेश का प्रतीक या अष्टमातृका का, अष्टवसुगण का, और इसमें खास तौर पे गंगा का वास माना जाता है। राहु जनित बीमारियां, चर्म रोग है, लंग्स की बीमारियां है, मोतिया बिंदु है, इसमें यह विशेष लाभकारी होता है। उसी के साथ साथ नवमुखी जो रुद्राक्ष होता है, नौ नवमुखी जो रुद्राक्ष होता है वह रुद्राक्ष, इसमें नौ लाइनें होगी। यह नवमुखी रुद्राक्ष केतु का प्रतीक होता है। केतु से संबंधित परेशानियां, केतु का अगर आपके कुंडली में खराब जगह पर है तो आप इसे धारण कर सकते हैं। आठ, सात, आठ, नौ इस तीन रुद्राक्ष का कॉम्बिनेशन भी आप धारण कर सकते हैं। और यह जो है दुर्घटनाओं से बचा बचाने वाला यह होता है और यह महाभैरव का भी प्रतीक होता है। उसी तरीके से जैसे ये महाभैरव का प्रतीक होता है, आठ मुखी महागणपति का प्रतीक होता है और उसी तरीके से सात नंबर जो है वो अनंताय का प्रतीक होता है। तो इस तरीके से आप ये रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। फिर आगे दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह मुखी तक के रुद्राक्ष होते हैं। अभी मेरे पास में जो रुद्राक्ष मौजूद है वो ग्यारह मुखी रुद्राक्ष ये मौजूद है मेरे पास अभी। अभी दस मुखी रुद्राक्ष मौजूद है। उसी तरीके से एक मेरे पास चौदह मुखी रुद्राक्ष उपलब्ध है। गणेश रुद्राक्ष उपलब्ध है। देखिए इसमें एक सोन निकली हुई है। उसी तरीके से गौरी और शंकर का प्रतीक, यह गौरी शंकर रुद्राक्ष मेरे पास है। एक मुखी में मेरे पास ये है काजू दाना, ये ऐसे होता है। और डुप्लीकेट काजू दाना जो मिलते हैं तीर्थ जगह पे, ये इस तरीके से होते हैं। तो ये भी पानी में डूब रहा है। ये गलत फहमी वाली बात है कि पानी में रुद्राक्ष डूब जाता है असली। देखिए ये तीनों भी रुद्राक्ष डुप्लीकेट है जो पानी में डूब गए हैं। और ये जो सारे रुद्राक्ष है यहाँ पर, ये रुद्राक्ष ओरिजिनल रुद्राक्ष है, इनको मैं पानी में डाल रहा हूँ तो ये सारे भी डूब गए पानी में। तो ऐसा नहीं होता कि जो ओरिजिनल रुद्राक्ष होता है वो पानी में नहीं डूबता या जो ओरिजिनल होता है वो पानी में डूबता है। रुद्राक्ष आप अपने जानने वाले या किसी ऐसे व्यक्ति से ले जो भरोसे के काबिल है। धन्यवाद, आशा करता हूँ मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।